सो स्टुनेंट्स देखें फाइनली आरवी पटना के साइट के उपर हिसका लिंक का चुका है आप जल्दी से हम इस notice को डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं इस notice के अंदर क्या information दी हुई है तो students देखिए ये notice download हो रहा है और ये document download हो चुका है noise के लिए थोड़ी माफी चाहूँगा जो noise आपको वीडियो मिल रही होगी आगे से ये नहीं होगी लेकिन चलिए notice की पहले हम बात कर लेते हैं notice में क्या है आप देखिए यहाँ पर इस notice है इसके अंदर ये colorful notice था बच्चों को यही शक हो रहा था कि colorful notice नहीं है तो देखिए colorful notice आ चुका है ELP second stage examination के लिए यहाँ पर यह पताया गया है कि दो तारिक को जो result declare हुआ था वो उसमें transparency maintain की गई है RRB ने answer keys को लेकर काफी issues create हुए है बच्चों ने response में कहा है कि कई questions गलत है answer keys के अंदर तो यही सब को review में रखते हुए final की revise score के साथ publish की जाएगी दुबारा से और shortlisted candidates के लिए भी एक अलग से list publish की जाएगी RRB website के उपर जो revise जोगी यानि कि नए students को भी इसमें entry मिलेगी students को आप सभी के लिए एक बहुत भड़ी खुशकबरी है जो points में रह गए थे उनके यहाँ पर selection के chances बहुत जादा बन जाते हैं इसके सासाथ आप नीचे आएंगे तो आपको दिखाई देगा कि जो बारा तारी को आपको एक्जाम होना था वह भी पोस्पोन हो चुका है यानि 24 को आपका एक्जाम होगा तो कुल मिलाके यह दो information कि यहाँ पर दी गई है और यहाँ पर बाकी चीजें बताए गई है कि डाइनमिक लिए एक आपके बतानी थी आपके नए लिस्ट आएगी क्योंकि नए बच्चे आएंगे तो कट फी इदर उदर हो सकती है तो खुल मिलाके यह हो सकता है कि कुछ बच्चे बार और कुछ के अंदर आएं क्योंकि नंबर ऑफ शॉर्ट लिस्ट तो उनको पंदरा ही लेने हैं या जिस इतने उन्होंने डिसाइड किये हैं उतना ही लेने हैं तो दो इंफोमेशन थी जो आपको बता नहीं थी और जो बच्चे बोल रही थी कि सब्सक्राइब है तो फेक नहीं है स्ट देखें यह रियल न्यूज है तो आज की वीडियो में इतना ही वीडियो चलेगे तो लाइक दो कीजिएगा गुडबाई एन बेस्ट अफ लग् हुआज झालर के सब्सक्राइब है